Hello everyone, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए मैं आज आपके साथ एक new FF don't leave me start कर रही हूँ। और फ्रेंड्स ये एक zhanyi ff है। तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और अपने कमेंट करके मुझे बताना कि आपको स्टोरी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टोरी की स्टार्टिंग करते हैं। तो स्टोरी की स्टार्टिंग में हम दो लड़कों को देखते हैं जो कैफेटेरिया में बैठे हुए थे। एक लड़का दूसरे लड़के पर चिल्लाता है, ईबो तुम ऐसा कैसे कह सकते हो कि तुम नहीं जाओगे? प्लीज़ ईबो तुम चलो ना। ईबो कहता है, चेंग क्या तुम सच में पागल हो? बिल्कुल नहीं, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे घर जाके रहूं? मैं नहीं चाहता, और तुम जानते हो ना मैं मॉम को अकेला नहीं छोड़ सकता, मॉम अकेली है। चेंग कहता है, ईबो पर सीजे चाहती हैं कि तुम जब तक उनकी शादी नहीं हो जाती तब तक तुम भी हमारे साथ रहो। ईबो कहता है, पर इसके लिए तुम्हारे घर जाके रहने की क्या ज़रूरत है चेंग? मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं रोज़ तुम्हारे साथ तुम्हारे मेंशन चलूँगा और सीजे के साथ टाइम स्पेंड करूँगा। चेंग कहता है, मुझे नहीं पता तुम रह क्यों नहीं सकते, आखिर रहने में क्या प्रॉब्लम है? ईबो कहता है, तुम पागल हो चेंग, तुम्हें नहीं लगता? और वैसे भी तुम अच्छे से जानते हो मॉम अकेली है और मैं मॉम को अकेले उस घर में नहीं छोड़ सकता हूँ। चेंग एक रोने जैसा शकल बनाता है और कहता है, तुम बहुत बुरे हो, तुम मुझसे बिल्कुल प्यार नहीं करते और ना ही तुम सीजे से प्यार करते हो। देखो तुम बिल्कुल मेरे जानगा की तरह हो। ईबो नैरो आइज करके चेंग की तरफ देखता है और कहता है, क्या? चेंग कहता है, हाँ जानगा भी बस अपने काम से प्यार करते हैं, ना वो मुझसे प्यार करते हैं ना सीजे से, और तुम भी वैसे ही हो, बिल्कुल जानगा जैसे। ईबो जो चेंग की तरफ देख रहा था। चेंग कहता है, ईबो प्लीज। ईबो अच्छे से जानता था कि चेंग बहुत जिद्दी है। तभी चेंग कहता है, तुम अच्छे से जानते हो सीजे तुमसे कितना प्यार करती हैं, पता है आज तो उन्होंने मुझसे ये कहा है कि अगर मैं तुम्हें मेंशन लेके नहीं आया तो मैं घर नहीं आ सकता। तुम क्या चाहते हो मैं बाहर रोड पर सोऊं, मैं घर में एंटर ना करूं, सीजे मुझे घर से बाहर निकाल देंगे। ईबो कहता है, तुम इडियट, एक बात बताओ, कितनी मूवीज देखते हो जो तुम्हें इतना सारा ड्रामा करने का आता है? चेंग एक स्माइल करता है और कहता है, तो तुम बताओ तुमने क्या सोचा है? ईबो एक गहरी सी सांस लेता है और कहता है, ठीक है, अगर मॉम अलाउ करती हैं तो मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। चेंग इतना खुश हो जाता है और दौड़कर ईबो के गले लगा लेता है। ईबो, वैसे ईबो का कोई दोस्त नहीं है, बस उसका एक ही दोस्त है चेंग। ईबो और चेंग दोनों बहुत अच्छे बेस्ट फ्रेंड हैं। कॉलेज में लोग ईबो और चेंग की दोस्ती की मिसालें देते हैं। और वैसे भी ईबो किसी से बात नहीं करता। ईबो को कॉलेज में कोल्ड प्रिंस के नाम से जाना जाता है। लड़कियां ईबो के पास आने के लिए मरती हैं, लेकिन ईबो हमेशा सबको इग्नोर कर देता है।
चेंग जो एक स्माइल करता है और कहता है, ठीक है, तो हम कॉलेज फिनिश होने के बाद तुम्हारे घर जाएंगे और आंटी से बात करेंगे, ठीक है? ईबो कहता है, ठीक है, अब चलो, क्लासेस स्टार्ट होने वाली होंगी, नहीं तो सर आज हमें बहुत डांटेंगे। ऐसा कह के दोनों अपनी क्लास में चले जाते हैं। अब हम सीधा इवनिंग का सीन देखते हैं। हम देखते हैं चेंग और ईबो दोनों ही ईबो के घर के सामने खड़े हुए थे। ईबो का कोई बड़ा सा मेंशन नहीं है, एक छोटा सा प्यारा सा घर है जिसमें ईबो अपनी मॉम के साथ रहता है। क्योंकि ईबो जब छोटा था तभी किसी डिसीज़ की वजह से उसके डैड की मौत हो गई थी। तब से ईबो अपनी मॉम के साथ रहता है और ईबो अपनी मॉम से बहुत प्यार करता है। ईबो अपने घर की डोर बेल बजाता है, तभी डोर खुल ओपन होता है और सामने एक बहुत सी खूबसूरत और एक प्यारी सी लेडी स्माइल के साथ बाहर आती है। वो जैसे ही ईबो को देखती है और कहती है, ईबो बेटा तुम आ गए? ईबो कहते हैं, हाँ माँ मैं आ गया। और ऐसा कह के वो अपनी माँ को हग कर लेता है। तभी ईबो की माँ की नज़र चेंग पर पड़ती है। चेंग कहते हैं, चेंग को देख के ईबो की माँ कहती है, चेंग तुम यहाँ? चेंग कहता है, क्यों आंटी मैं नहीं आ सकता? मिसेस वांग कहती है, ऑफकोर्स आ सकते हो बेटा, ये तुम्हारा भी घर है। तभी चेंग स्माइल करता है और मिसेस वांग के गले लग जाता है। मिसेस वांग कहती हैं, चलो तुम दोनों अंदर चलो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ। ऐसा कह के वो चेंग और ईबो दोनों को अंदर ले लेती हैं। चेंग और ईबो जाके दोनों सोफे पर बैठ जाते हैं। तभी मिसेस वांग जैसे ही किचन में जाने वाली होती हैं, चेंग कहता है, आंटी मुझे आपसे कुछ बात करनी है। मिसेस वांग कहती हैं, हाँ बोलो। वो जाके ईबो और चेंग के बीच में बैठ जाती हैं। वो दोनों को देख रही थी, लेकिन ईबो और चेंग कुछ भी नहीं कह रहे थे। तभी मिसेस वांग कहती हैं, चेंग और ईबो क्या बात है, बोलो। तभी चेंग कहता है, आंटी मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ। मिसेस वांग थोड़ा शॉक्ड होती है, कहती है, चेंग तो, तो तुम्हें मुझसे क्या चाहिए बेटा? तुम तो इतनी बड़ी फैमिली के हो, तुम्हारे पास पैसा गाड़ी सब कुछ है, मेरे पास क्या है जो तुम्हें चाहिए? तभी चेंग कहता है, आंटी मुझे ईबो चाहिए। एक पल के लिए तो मिसेस वांग शॉक्ड हो जाती हैं और कहती हैं कि क्या कि, क्या कहा तुमने? तभी चेंग कहता है, नहीं, नहीं नहीं आंटी आप गलत समझ रही हैं, मेरा कहने का मतलब है कि मैं कुछ दिन के लिए ईबो को अपने साथ ले जा रहा हूँ अपने मेंशन। मिसेस वांग कहती हैं, प, प, पर क्यों बेटा? ईबो के तभी चेंग कहता है, क्योंकि सीजे की शादी होने वाली है और सीजे चाहती हैं कि ईबो हमारे साथ जब तक रहे जब तक उनकी शादी नहीं हो जाती, क्योंकि वो पूरा टाइम हम लोगों के साथ स्पेंड करना चाहती हैं। और सीजे ने कहा है कि अगर मैं आज ईबो को लेकर नहीं आया तो मैं घर में एंटर नहीं कर सकता। मिसेस वांग के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। ईबो जो बस अपनी मॉम को ही देख रहा था। तभी मिसेस वांग कहती हैं, ईबो, क्या तुम जाना चाहते हो? ईबो कहता है, मॉम, अगर आप कहेंगी तो मैं चला जाऊंगा। मिसेस वोंग की फेस पे एक स्माइल आ जाती है। वो कहती हैं, ठीक है जाओ, तुम जा सकते हो। तभी ईबो कहता है, पर मॉम आप। मिसेस वांग कहती हैं, ईबो मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, तुम ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हो जैसे मैं कोई बच्ची हूँ? मैं बच्ची नहीं हूँ बेटा। और हाँ तुम जाओ, अच्छे से एंजॉय करो, ठीक है? और हाँ जोली को ज़्यादा परेशान मत करना तुम दोनों, ठीक है? उसकी शादी होने वाली है, उसकी हेल्प करो और उसे बहुत खुश रखो, ठीक है? ऐसा कहती हैं। चेंग और ईबो दोनों मिसेस वांग को एक हक कर लेते हैं। ईबो अपने रूम में जाता है। थोड़ी देर में ही वो अपने सारे कपड़े लेता है, बैग पैक करता है और नीचे आ जाता है। ईबो जो अपनी मॉम की तरफ देख रहा था, उसकी मॉम कहती है, ईबो तुम्हें इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है बच्चा, जाओ तुम एंजॉय करो। ईबो अपनी मॉम की तरफ स्माइल करता है और हूँ कहता है। तभी चेंग कहता है, आंटी अगर किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, अगर कुछ भी हो तो प्लीज़ हमें फ़ोन करना। ईबो कहता है, मम्मा प्लीज़ अपना ख्याल रखना और हाँ ज़्यादा काम मत करना। मिसेस वांग कहती हैं, ऑफकोर्स बेटा, मैं ज़्यादा काम नहीं करूँगी, मैं अपना ख्याल रखूँगी और कुछ भी होगा तो तुम दोनों को कॉल करूँगी। अब हैप्पी? चेंग और ईबो अपनी मॉम को फिर से गले लगाते हैं और फाइनली वो दोनों उस घर से निकल जाते हैं। चेंग बहुत खुश था। वो ईबो से कहता है, तुम्हें पता है मैं कितना खुश हूँ। चेंग और ईबो चेंग की कार में बैठते हैं और दोनों चेंग के मेंशन के लिए निकल जाते हैं। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं। हम देखते हैं एक बहुत बड़े प्यारे से मेंशन के सामने जाके वो कार रुकती है। चेंग ईबो दोनों बहुत खुश थे। दोनों उस कार से बाहर आते हैं। ईबो अब ईबो जो बस मेंशन को देख रहा था, ऐसा नहीं है कि ईबो पहले यहाँ कभी नहीं आया, ईबो यहाँ कई बार आया है लेकिन कभी रहने नहीं आया। ये उसका फर्स्ट टाइम था जब वो इतने बड़े मेंशन में इतने दिन तक रहने वाला था। चेंग ईबो से कहता है, ईबो चलो। ईबो कहता है, पर चेंग मेरा बैग। चेंग कहता है, उसकी टेंशन तुम मत लो। वो एक सर्वेंट को बोलता है और ईबो का बैग निकाल के अंदर लाने को कहता है। चेंग और ईबो दोनों मेंशन में एंटर करते हैं। जियोली जैसे ही ईबो और चेंग को देखती है वो दौड़ कर आती है और ईबो को अपने गले लगा लेती है। चेंग जो अपनी सीजी को देख रहा था, जियोली ईबो को हक करती है और कहती है, ईबो तुम आ गए, तुम्हें नहीं पता मैं कितनी खुश हूँ। मैंने इस इडियट को कहा था आज अगर ये तुम्हें नहीं लाया तो मैं इसे मेंशन में अंदर एंटर नहीं होने दूंगी। ईबो के फेस पे एक स्माइल आ जाती है और कहता है, सीजे कैसी हैं आप? जियोली कहती है, मैं तो बहुत अच्छी हूँ, तुम बताओ तुम कैसे हो? ईबो कहता है, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तब भी चेंग कहता है, सीरियसली सीजे आप एक बात बताइए, जब भी ईबो आता है आप हम सबको भूल जाती हैं, ऐसा क्यों? क्या आप ईबो, हम सबसे ज़्यादा आप ईबो से प्यार करती हैं, मुझे बताएं।
सीजे एक स्माइल करती है और कहती है, ऑफ कोर्स मैं ईबो से बहुत प्यार करती हूँ और वैसे इडियट मैं तुमसे भी प्यार करती हूँ और उस जान से भी बहुत प्यार करती हूँ जिसके पास हम लोगों के लिए बिल्कुल टाइम नहीं है। ऐसा कह के वो एक स्माइल करती है। तभी चैंग कहता है, ओ गॉड गगा, वो तो पूरे वर्कहोलिक हैं, उनका कुछ नहीं हो सकता। जोली कहती है, चैंग तुम जानते हो ना वो ये सब कुछ हमारे लिए कर रहा है। ईबो अब जियोली की तरफ देखता है और एक स्माइल करता है। जोली कहती है, जाओ तुम दोनों अच्छे से फ्रेशन अप हो जाओ, मैं तुम लोगों के लिए डिनर रेडी करती हूँ, ठीक है। चैंग और ईबो एक स्माइल करते हैं। तभी सर्वेंट ईबो का बैग लेके आ जाता है। चैंग ईबो से कहता है, ईबो तुम मेरे रूम में मेरे साथ रहना, हम बहुत मस्ती करेंगे। जियोली कहती है, पर क्यों, ईबो के लिए हम अलग रूम भी तो कर सकते हैं। चैंग कहता है, पर क्यों सीजे, मैं और ईबो तो एक ही रूम में रह सकते हैं। जोली एक स्माइल करती है और कहती है, ठीक है तुम दोनों एक ही रूम में रहो। ऐसा कह के सर्वेंट वो रूम ले जाके वो बैग ले जाके चैंग के रूम में रख देता है और ईबो और चैंग दोनों अपने रूम में चले जाते हैं। ईबो और चैंग दोनों बारी बारी से फ्रेशन अप होते हैं, अच्छे से कपड़े चेंज करके अच्छे से रेडी होके नीचे आते हैं। जब तक जियोली ने पूरी तरीके से अच्छे से डिनर रेडी कर दिया था और टेबल पर लगा दिया था। वो तीनों बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं और डिनर फिनिश करते हैं। तभी ईबो कहता है, सीजे आ, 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 आपके ब्रदर नहीं आएंगे? जियोली कहती है, ईबो उसका कोई पता नहीं है, अगर हम उसका वेट भी करेंगे ना तो हम लोग भूखे ही सो जाएंगे। वो काम से बहुत लेट आता है, उसका नहीं पता वो कितने बजे तक आएगा। वो एक सर, एक सर्वेंट को बुलाती हैं और जान का खाना फ्रिज में रखने को बोलती हैं। ईबो ने आज तक कभी भी जान को नहीं देखा, सिर्फ उसने हमेशा चेंग या जियोली के मुंह से जान का नाम सुना है, पर आज तक उसने कभी जान को नहीं देखा है। वो दोनों बहुत सारा एंजॉय करते हैं, मूवीज़ देखते हैं, फाइनली थक जाते हैं। तभी जियोली कहती है, जाओ अब तुम दोनों आराम करो। ईबो कहता है, चेंग ग्यारह बज गए हैं, तुम्हारे गग्गा अभी तक नहीं आए। चेंग कहता है, गग्गा का आने का कोई टाइम नहीं है ईबो, चलो हम अपने रूम में चलते हैं। ऐसा कह के वो दोनों अपने रूम में चले जाते हैं। वो दोनों थोड़ी देर बातें करते हैं, उसके बाद ईबो और चेंग दोनों सो जाते हैं। लेकिन मिडनाइट में अचानक ईबो की नींद ओपन होती है। ईबो को बहुत प्यास लगी थी, वो इधर उधर पानी देखता है तो उसे कहीं पानी नहीं दिखता, इसलिए वो धीरे से बेड से उठता है और जाकर रूम से बाहर निकलता है और किचन की तरफ जाने लगता है।
ईबो जो चुपचाप किचन की तरफ़ जा रहा था, तभी ईबो किसी से टकरा जाता है, जैसे क्योंकि ईबो नींद में था और ईबो जो नींद में ही चल रहा था, ईबो की नींद पूरी तरह से खुली भी नहीं थी। ईबो जो जो किचन में जाता है और अचानक किसी से टकरा जाता है। ईबो जैसे ही गिरने वाला था कि ईबो को फील होता है कि किसी की बाहों ने उसे बहुत टाइटली होल्ड करके रखा है। वो धीरे धीरे अपनी आईज ओपन करता है तो सामने किसी को देखता है। एक बहुत खूबसूरत चेहरा, बड़ी बड़ी आँखें, सुंदर सी नोज़, बिल्कुल प्योर वाइट स्किन और पतले पतले लिप्स और उनके नीचे एक मोल, जिसे देखकर अचानक ईबो की धड़कन फास्ट हो जाती है। और उधर जिस पर्सन ने उसको वो पकड़ा था, जो पर्सन ईबो को देखता है तो बस ईबो को देखता ही रह जाता है। उस पर्सन की नज़र बस ईबो के फेस पर ही थी। उसकी हार्ट बीट अचानक से फास्ट हो जाती है। तभी ईबो उस पर्सन को देखता है और कहता है, आप कौन है? जान जो उसे धीरे से छोड़ देता है और कहता है, तुम कौन हो? ईबो कहता है, तुम कौन हो? तभी वो पर्सन कहता है, अच्छा तुम कौन हो और मेरे घर में होके मुझे ही पूछ रहे हो कि मैं कौन हूँ? तभी जोली जो कुछ किचन में आवाज़ सुनती है तो निकल के रूम से बाहर आती है। वो जैसे ही जान को और ईबो को देखती है तो वो कहती है, जान तुम कब आए? ईबो जैसे ही जान को देखता है तो एकदम से अपनी गर्दन नीचे कर लेता है। वो तो बस जान को ही देख रहा था, उसे बहुत डर लग रहा था। जान का वो कोल्ड फेस, जान जान का वो डरावना फेस देख के थोड़ा डर जाता है। तभी जान जो अपनी कोल्ड आवाज़ में कहता है, सीजे मैं भी थोड़ी देर पहले ही आया। तभी जियोली कहती है, ये ईबो है। जान कहता है, कौन ईबो? जोली कहती है, ये ये चेंग का बेस्ट फ्रेंड है। मैं चाहती हूँ जब तक मेरी शादी होने वाली है तब तक ईबो यहीं हमारे साथ मेंशन में रहेगा। जान जो बस ईबो की तरफ ही देख रहा था। तभी जोली कहती है, ईबो तुम अभी तक सोए नहीं? ईबो कहता है, सीजे मुझे प्यास लगी थी, मैं पा, पानी लेने आया था। जोली कहती है, लगता है आज सर्वेंट रूम में पानी रखना भूल गई, कोई बात नहीं। ऐसा कह के वो फ्रिज से बॉटल निकालती है और ईबो को देती है। ईबो जो अभी भी थोड़ा डर रहा था, लेकिन उसका हार्ट अजीब तरीके से रिएक्ट कर रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था क्यों। लेकिन जान जान जो अभी भी ईबो की तरफ देखे ही जा रहा था। जोली जो जान को देखती है तो उसे थोड़ा अजीब लगता है, उसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है क्योंकि जान पहली बार किसी पर्सन को ऐसे देख रहा था।
जान जान की नज़र अभी भी ईबो से हट नहीं रही थी। तभी जियोली कहती है, जान, जाओ, सॉरी, ईबो, जाओ, तुम रूम में जाके सो जाओ, बहुत लेट हो गया है। और वो जान से कहती हैं, जान, क्या मैं तुम्हारे लिए खाना गर्म कर दूं? जान कहता है, नहीं सीजे, बहुत लेट हो गया है, आप जाके सो जाइए, मैं खाना खुद गर्म कर लूँगा। सीजे कहती है, पर जान, मैं गर्म कर देती हूँ। जान कहता है, सीजे, आप सो जाइए, मैं गर्म कर लूँगा। जान की नज़रें अभी भी ईबो पर थी। ईबो जो जा रहा था और जान बस अभी भी ईबो की तरफ ही देखे जा रहा था। जोली कहती है, ईबो, जान, ऐसे क्या देख रहे हो? उसे डराओ मत, वो वैसे ही तुमसे डर गया है। जान अपनी कोल्ड आवाज़ में कहता है, पर सीजे, मैंने तो उससे कुछ नहीं कहा। पर सीजे, वो हमारे घर में क्यों है? जियोली कहती है, क्यों, तुम्हें अच्छा नहीं लगा वो हमारे घर में? जान एक छोटी सी स्माइल करता है और कहता है, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी, बस मैं तो पूछ रहा हूँ कि वो यहाँ हमारे घर में क्यों है। जियोली कहती है, क्योंकि मैं चाहती थी कि वो यहाँ रहे, क्योंकि बहुत टाइम से ईबो ईबो से मैं, मुझे बहुत पसंद है और मैं ईबो से बहुत प्यार करती हूँ। और तुम्हें तो हमारे पास, हमारे लिए तुम्हारे पास तो टाइम है नहीं, इसलिए मैं चाहती हूँ कि कम से कम मैं चेंग और ईबो के साथ टाइम स्पेंड करूँ। जान कहता है, सॉरी सीजे, पर आप जानती हैं ना कि बहुत काम है ऑफिस में। चलिए एक स्माइल करती है और कहती है, ठीक है, अपना ख्याल रखना और जाओ तुम डाइनिंग टेबल पर बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना लेके आती हूँ। जान हूँ कहता है और जाके डिनर टेबल पर बैठ जाता है। जोली उसके लिए खाना गर्म करती है और डिनर टेबल पर लेके जाती है। वो जान से कहती है, जान ये सब कब तक चलता रहेगा? जान अपनी सीजे की तरफ देखता है और कहता है, क्या हुआ सीजे? जोली कहती है, जान मैं अच्छे से जानता हूँ जानती हूँ तुम इतना काम क्यों कर रहे हो, प्लीज़ जान बंद करो ये सब कुछ, टाइम दो, मॉम डैड की मौत को बहुत टाइम हो चुका है, तुम कब तक ये सब करते रहोगे? क्या तुम्हारी खुद की लाइफ नहीं है? तुम पूरी तरीके से वर्कहोलिक हो गए हो। जान तुम बहुत छोटे थे, तुमने ये सब कुछ संभाला और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन तुम्हारी खुद की भी लाइफ है। जान एक स्माइल करता है और कहता है, सीजे मैं ठीक हूँ, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जोली कुछ भी नहीं कहती क्योंकि वो अच्छे से जानती है उसके अपने भाई को। वो एक गहरी सी सांस लेती है और कहती है, जान प्लीज़ ये सब कुछ रोक लो। मैं वो अपने मन में कहती है, कोई मेरे भाई की ऐसी लाइफ में कोई तो ऐसा होगा जो इसकी लाइफ को पहले जैसा कर देगा।
तभी उसके उसे ईबू को याद आता है कि जान ईबू को कैसे देख रहा था। तभी योली के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। जान जो अपनी सिस्टर की तरफ देखता है और कहता है, सीजे क्या हुआ, क्या सोच रही हैं आप? जोली कहती है, कुछ नहीं, बस ऐसे ही। ये जोली जब तक जान के पास बैठी रहती है जब तक जान डिनर फिनिश नहीं कर लेता। डिनर फिनिश करने के बाद जान जोली की तरफ देखता है और उसके फोरहेड पे किस स्माइल किस करता है और गुड नाइट कह के अपने रूम में चला जाता है। जॉली के फेस पे भी एक स्माइल आ जाती है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे और प्लीज़ स्टोरी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगेगी तो ही मैं इसे आगे शेयर करूँगी, नहीं तो मैं इस स्टोरी को यहीं स्टॉप कर दूँगी, ठीक है। और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना यार, आप सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं कर रहे। सच बताऊँ तो स्टोरी बनाने का मन ही नहीं करता क्योंकि आप बिल्कुल भी सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट कीजिए। Bye bye, take care.